परिवार के बीच बदले की जंग और बेटे ने लिया बचपन का बदला सिंबा एक दाकतवर और जाबा शेर था उसमें एक गड़ा बनाया जहां धेर सारे नुकीले काटे रखे गए थे सिंबा उस गड़े तक रुद्र नाम के शेर को लाता है और उसे उस गड़े में गिरा लेता है अरे बाहर निकालो मुझे ये काटे चुप रहे है बीज मुझे बाहर निकालो रूद्र गड़े से बाहर निदाने की कोशिश करता पर सिम्बा उसे गड़े में धकेल देता था बार बार काटों पर गिरने की वज़े से रूद्र घायल हो चुका था वे फून से लतपत हो गया सिम्बा मुण से एक भी शब्द नहीं निकाल रहा था पर उसके चहरे पर तसली दीक रही थी ऐसे ही तड़ब तड़ब के रूद्र उस गड़े में मर जाता है दूसरे दिन सिम्बा भैरो नाम के शेर के पीछे पड़ जाता है अरे ओ शेर आखिर तू मेरे पीछे क्यों पड़ा है छोड़ दे मुझे छोड़ दे मेरा रास्ता तब सिम्बा उसे मारने लगता है सिम्बा की ताकत के सामने भैरो टिक नहीं पाता सिम्बा भैरो को लेकर नदी किनारे आता है वो उसे पत्तर से बांग देता है नहीं नहीं मुझे मत मारो ये सब मत करो छोड़ दो मुझे प्लीस छोड दो भैरव सिंबा के सामने जान की भीक मांगता है पर सिंबा को उसकी दया नहीं आती सिंबा भैरव को नदी में धकेल देता है पत्तर की वज़े से भैरव पानी में भूपर मर जाता है तब ही वहाँ पीचे से जंगल का राजा शेर आता है शेर जोर की दहार लगाता है और कहता है अरे वो शेर तू कौन है कहा से आया है रे तू और तूने मेरे भाईयों की जान क्यों ली तब सिंबा पीचे मुड़ कर देखता है उसे उसके आखों के सामने उसके बच्पन का सारा मंजर याद आता है शेर को अपने भाईयों के लिए तड़कता देखकर सिंबा को बहुत ही अच्छा लग रहा था वो बस शेर को घूरते रहता है कि तब शेर कहता है अब तू मुझे क्यों घूर रहा है मुझे जबान नहीं है क्या लगता है तू अपनी जुबान नहीं खोलेगा रुख मैं अभी तेरी खाल उधेड़ता हूँ शेर गुसे से सिंबा पर हमला करने आता है तब जाके सिंबा कहता है रुख जा शेर अपनी मौट से पहले मेरा परीचय तो सुन ले तब शेर रुख जाता है और कहता है क्या मतलब है तुमहरा कौन हो तुम साप साप कहू याद कर वो दिन जिस दिन तु अपने इनी दो भाहियों के साथ मेरे जंगल आया था याद कर जिस दिन तुमने किसी मासूम की जान ली थी याद कर याद कर और पहचान मुझे तब शेर अपने दिमाग पर जोर डालता है तब जाके उसे सब याद आता है शेर को उसकी करनी आखों के सामने दिखाई देती है दरसल कुछ सालों पहले जंगल पर ये बाग का राज्य था और उस जंगल में सिंबा अपने माता पिता और एक छोटी बहन के साथ रहता था बाग बुजुर्ख हो गया था वो सिंबा के पिता को जंगल का राजा बनाने वाला था जंगल में ऐसी गोशना भी हो चुकी थी पर उस राग शेर रुद्रों और भेरों के साल आता है और कहता है अरे ओ शेर तू इस जंगल का राजा नहीं बन सकता बाग महराज के पास जा और मना कर दे उसे देख मैं तेरा सवतेला भाई हूँ अपने भाई के लिए इतना तो कर दे तब सिंबा के पिता कहते है नहीं मैं ऐसा हरगीज नहीं होने दूँगा और नहीं करूँगा तुमारे कहने पर तो कभी नहीं करूँगा तू एक पापी और कभी ना शेर है मैं तेरे हाथों जंगल की भागदोड नहीं पढ़ने दूंगा अच्छा तो फिर देख मैं क्या करता हूँ उस वक्त गुती को भाई मिलकर सिंबा के पिता पर खमना के देते हैं उसी वक्त शेरनी बीच में आती है तो वो उसे भी चांग से मार देते हैं इतना ही नहीं बलके छोटी बच्चिकों के चांग से मार देते हैं ये सब दूर से सिंबा देख लेता है उस वक्त वो छोटा था सेमा हुआ था इसलिए वो सामने नहीं आता है दूसरे दिन सिंबा बाग महाराज के पास आता है वो उने सारी सच्चाई बता देता है तब बाग जानवरों की सभा गुलाता है उसमें शेर और उसके भाई भी उपस्तित रहते हैं तब सिंबा इंसाफ के लिए बाग से कहता है बाग महाराज मेरे माता पिता और छोटी बहन को इस शेर ने मार डाला मेरा इंसाफ करो महाराज और इस शेर और उसके भाईयों को मोत की सजा दो सारे जानवर ये सब सुनकर सुनना हो जाते हैं पर तब शेर कहता है बाग महाराज ये सब जूट है कल हम तो इस जंगल में ही नहीं थे आप चाहे तो हिरन से पूछ सकते हो हम उसके सामने ही दूसरे जंगल में गहे थे कुछ काम से और वहाँ से आज सवेरे ही लोट आए है हिरन क्यों ये सच है हाँ महाराज ये सच है मैंने खुद इन तिनों को दूसरे जंगल जाते देखा था और मैंने इनसे बात भी की थी दरसल शेर ने बस अपने लिए सबूत रहना चाहिए इसलिए हिरन से बात की थी वो बस दूसरे जंगल जाने का नाटक कर रहा था जैसे ही हिरन वह से चली गई थी वो तीनों भाई वापस जंगल आये थे और इसके खबर किसी को नहीं थी हिरन का बयान सुनकर सिंबा कहता है सिंबा महाराज और बाकी जानवरों के पास आता है पर कोई भी उसकी बात पर विश्वास नहीं करता तब सिंबा उदास हो जाता है ठीक है अगर किसी को मेरा विश्वास नहीं है तो कोई बात नहीं पर शेर मैं वापस जरूर आउंगा मैं मेरा बदला पूरा करने जरूर आउंगा शेर सोच में ही डूबा हुआ था कि तब सिंबा कहता है लगता है तुझे सब यादा गया क्यों शेर मैं वही सिंबा हूँ जिसे तुमने बच्पन में अनात कर दिया आज मैं मेरा वादा पूरा करने आया हूँ अच्छा तो तू है वो सिंबा काश तुझे भी मैंने मार दिया होता कोई बात नहीं जो उस वक्त नहीं किया आज मैं वो कर देता हूँ तू क्या मुझे मारेगा, देखा नहीं तेरे भाईयों को कैसे तड़पा तड़पा के मारा, अब तेरी बारी सिम्बा और शेर के बिच भयाना पर शोग हो जाती है, सिम्बा बार बार शेर पर बार पर वार करते जाता है शेर कांजोर होने लगा और सिंबा शेर को चांसे माल देता है तब इवा सारे जानवर इकटा हो जाते है शेर को मरा देखकर वो भी खुश हो जाते है तब जानवरों में से बंदर कहता है बहुत अच्छा किया जो तुमने इस पापी शेर को मार डाला इस शेर ने हमारी दुनिया ही जहन्नुम बना दी थी वो सारे सिंबा का जैजे कार करते हैं इस तरह से सिंबा ने अपना बच्पन का बदला पूरा किया और जंगल का राजा बन कर अपना कर्तव्यन निभाने लगा गर्मी की समस्या बुद्धिमान उट गर्भवती हतनी और चतुर बंदर गर्मीयों से जंगल के सारे जानवर बड़ परिशान हो गए थे उसी जंगल में गर्भवती हतनी थी वो भी अपने बच्चे को गर्मी से बचाने की कोशिश कर रही थी और ऐसे में एक दिन शेर हतनी का शिकार करने आता है तब हतनी शेर के सामने जांग की भीग मामती है शेर मुझे मत मारो मैं गर्भवती हूँ भगवान के लिए मुझे छोड़ दो अरे इतनी गर्मी में बच्चे को जनम देकर क्या कर लेगी वैसे भी जंगल के तालाव सूख गए है तुमारा खुन पिऊंगा तो मेरे सुखे गले को सुकुन मिलेगा नहीं नहीं ऐसा मत कहो शेर मेरे लिए नहीं पर मेरे बच्चे के लिए मुझे छोड़ दो कुरुपा कर दो मुझ पर पर शेर कहा रुखने वाला था वो जोर से दहार लगाता है दहार सुनते ही हतनी समझ जाती है कि अब उसकी खेर नहीं तब वो पूरी ताकत के साथ वहा से भागने लगती है हतनी को पेड़ पर बैठा बंदर देख लेता है बापरे अब ये शेर गरभवती हतनी को मार कर ही रहेगा नहीं नहीं मुझे हतनी की जान बचानी होगी तब बंदर एक फ्लान करता है हतनी जाडियों में चली जाती है तब बंदर शेर के सामने आता है अरे शेर यहां कहां भाग रहे हो वो हतनी तो दूसरी और भाग गई क्या कह रहे हो तुम ऐसे कैसे वो मेरी आखों से ओजल हो सकती है हाँ मैंने उसे पेड के उपर से देखा इसलिए तो तुम्हें बताने नीचे आ गया मैं शेर को बड़ा गुसा आता है वो भूका भी था तब वो बंदर से कहता है ठीक है पर हतनी ना सही अब तु ही मेरा शिकार है ऐसा कहकर शेर बंदर पर जड़प लगाता है तब बंदर जड़ से पेड पड़ चड़ता है शेर पेड पर चड़ने की कोशिश करता है तब बंदर पेडों से उचल कूद करते हुए आगे बढ़ता है इस तरह से बंदर और गर्भवती हतनी भी शेर की हाथ से निकल जाते है इधर हतनी जाड़ियों से बाहर आती है तो वो एक रेगिस्तान में पहुँच जाती है अरे ये तो एक रेगिस्तान है अब ऐसे में मैं कहा जाओ यहां भी मेरा बच्चा सुरक्षित नहीं है यहां दूर दूर तक कोई छाया नहीं है और नहीं पानी क्या करू ऊट उधर जंगल में शेर मेरे खून का प्यासा है और यहां मैं पानी के लिए प्यासी हूँ हतनी सारी बात ऊट को बता देती है ऊट को हतनी पर दया आती है तब वो कहता है देखो, ऐसी हालत में तुम धूप में नहीं घूम सकती हो चलो मेरे साथ, मैं तुमें एक खजूर के पेड के छाया में ले चलता हूँ हतनी उट के साथ खजूर के पेड के पास आती है पेड की छाया में हतनी को थोड़ा सुकून मिल जाता है पर पानी की समस्या अभी भी वही थी वो दोनों सोची रहे थे कि तब ही वहाँ बंदर आता है हतनी मैं भी शेर से बचते हुए यहाँ आ गया वैसे आज मैंने ही तुम्हारी जान बचाई थी तुमने हतनी की जान बचाई? मुझे विश्वास नहीं हो रहा पर चलो ठीक है बंदर आब बताओ कि आब हम इस गर्मी से कैसे बचे हाँ बंदर उट सही कहे रहा है और तो और बस कुछी दिनों में मेरा बच्चा भी इस दुनिया में आएगा मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ मेरे पास एक उपाए है कुछ सालों पहले मैंने सुना था कि यहां कुछी दूरी पर एक गूफा है जहाँ पानी का कुवा है जो पूरे साल भरा रहता है अगर हम वहा गए तो हम इस गर्मी की समस्या से हमेशा के लिए बच जाएंगे बंदर का ये हल सुन कर वो तीनों उस गुफा की और निकल पड़ते है रास्ते में उट और बंदर हतनी का खयाल रखते है चलते चलते वो उस गुफा तक पहुच जाते है तीनों भी बड़े खुश हो जाते है अब मेरे बच्चे को कुछ नहीं होगा धन्यवाद बंदर और उट तुम्हारा भी धन्यवाद वो तीनों खुशी से गुफा के अंदर जाने लगते है कि तबी वहाँ एक सफेद बाग प्रकट हो जाता है रुख जाओ तुम अंदर नहीं जा सकते और अगर अंदर जाकर कुए का पानी पी लिया तो वो पानी नहीं बलकि जहर बन जाएगा और तुम तीनों मारे जाओगे ऐसा ना कहो बाग एक बार मेरी हालत तो देखो पहले ही मैं मुश्किलों से बचते हुए यहां तकाई हूँ और अब तुम भी ऐसे कह रहे हो हाँ मैं भी क्या करूँ क्यूंकि कुछ जानवर इस बात का गलत फाइदा उठाते है पर तुम सब की मजबूरी देखकर मैं तुमें एक पहली पूछता हूँ अगर पहली का सही जवाब दिया तो तुम अंदर जा सकते हो और हाँ जब तक गर्मिया खतम नहीं होते तुम वहाँ रह भी सकते हो हाँ हम तैयार है आप अपनी पहली पूछो ठीक है तो सुनो लाल हूँ खाती हूँ सूखी खास पानी पीकर मैं मर जाओ बताओ मैं हूँ कोन उठ और बंदर दोनों एक दूसरे की तरफ देखते है थोड़ी देर बाद उठ और बंदर दोनों एक साथ कहते है सही जवाब है आग बाग सही जवाब सुनकर गायब हो जाता है और वो तीनों गुफा के अंदर जाकर भरे हुए कुए का पानी पीकर संतुष्ठ हो जाते है सच में आज तुम दोनों की वज़े से मैं और मेरा बच्चा बज गया और हमारी गर्मियों की समस्या भी खत्म हो गई आज से हम तीनों यही पर रहेंगे उस दिन से उठ बंदर और हतनी वही रहते है कुछ दिनों बाद हतनी को एक प्यारा सा बच्चा होता है इस तरह से वो गर्मी के मोसम में भी खूशी से उस गूफा में रहने लगते है